भारतीय दर्शन को अगर हम देखेंगे तो वहाँ कुछ किस्से अक्सर सुनाई देंगे कि जब कोई साधना पथ पर है, सत्य के मार्ग पर है, तो उसके रास्ते में कई तरह के प्रलोभन आते हैं, कई तरह के ऐसे जो भुलावे हैं, छलावे हैं, आकर्षण हैं, वो आते हैं, उसको खींचते हैं। ऋषि मुनियों के किस्से अगर देखें तो उनको धन का प्रलोभन आएगा, उनको काम वासना का प्रलोभन आएगा, कोई अप्सरा आ रही, किस्से हैं, और कहीं कोई सत्ता का, पद का प्रलोभन आएगा। तो कई बार लोगों को ये लगता है क्या ये कहानियाँ ही हैं या सचमुच में ऐसा होता है। अस्तित्व बड़ा रहस्यमय है। होता क्या है कि जब हम किसी उच्चतर सत्य की तरफ चलते हैं, जीवन रूपांतरण की दिशा में चलते हैं, तो कुछ ऐसे सर्कल हैं, कुछ ऐसे वर्तुल हैं जो घूमना शुरू होते हैं, जिनसे निकलकर हमें आगे जाना होता है। वो सीढ़ियां हैं। अब अस्तित्व हमारे लिए कई सारी सीढ़ियां सामने रखता है। वो हमारे ही परिष्कार के लिए, हमारी ही शुद्धि के लिए, हमारे रिफाइनमेंट के लिए। अब हम उनमें अटकेंगे या उनसे आगे जाएंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण विषय है। इसीलिए साधना में जो महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं वो पहली प्यास, आशा, संकल्प। जब निर्माण के नौ सोपान पर मैंने पूरी श्रृंखला बोली थी तो प्राथमिक तीन सोपान यही मैंने बोले थे कि प्यास तो हो, चलो प्यास है, प्यास के सहारे आप चल जाएंगे, लेकिन आशा कमज़ोर हुई तो भी आप आगे नहीं जा पाएंगे। आशा भी है आपकी सत्य के अनुसंधान के, तो आप आगे चले जाएंगे। अब आशा और प्यास मिले, आप आगे जाने लगे। अब जीवन अनेक अनेक आयामों में हमारी तरफ बहना शुरू होगा, जिसमें कई तरह के प्रलोभन भी होंगे, कई तरह के शोषण भी होंगे, कई तरह के अच्छी दिशाएं, कई तरह की भटकाने वाली दिशाएं सब आएंगी जीवन में। तब चाहिए होता है संकल्प। संकल्प हमारे भीतर की उस शक्ति का नाम होता है कि हम सारे प्रलोभनों को पीछे छोड़कर आगे जाने की हिम्मत रखते हैं, साहस रखते हैं। हम मान कर चलते हैं कि हम यहाँ अटकने वाले नहीं हैं। हम किसी के भी साधना के जीवन के अगर किस्से देखें तो सब इससे गुजरता है। यहाँ तक कि Buddha की कथा अगर हम पढ़ें तो Buddha के साधना काल में भी यही बातें हैं कि उनको ऐसे प्रलोभन आते हैं, उनको डराने वाली चीज़ें आती हैं, काम वासना की चीज़ें आती हैं, सब कुछ उनके जीवन में आता है, लेकिन वो तटस्थ बने रहते हैं, उसको बौद्ध दर्शन में कहते हैं मार, हमारे यहाँ कहते हैं माया, भारतीय हिंदू दर्शन में मार हो माया हो, संसार इससे भरा पड़ा है, उसमें कोई समस्या नहीं। अब सवाल उठता है ये बुरा है या अच्छा है? क्या धन, काम वासना ये सब अच्छे हैं बुरे हैं? इससे सरोकार नहीं रखता है साधना पथ। साधना पथ कहता है वो उतने ही जरूरी हैं जितने उनको होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। और जब आवश्यक हो तो हम उनको छोड़कर भी पीछे जाते हैं। जैसे अगर धन की ही बात देखें, हमारे सामने एक छोटे से उदाहरण से इसको समझें। हमारे सामने कोई संबंध हो, बड़ा ही अच्छा प्रीतिपूर्ण संबंध हो, तो हम संबंध और धन के बीच क्या चुनाव करेंगे? अगर हम धन का चुनाव करते हैं तो हम धन तो पा लेंगे लेकिन संबंध खो देंगे, तो ये निर्बुद्धि होगी हमारी। और अगर हम संबंध को बचाते हैं, धन का उपयोग करते हैं बस केवल, तो हम किसी उच्चतर आयाम में जा रहे हैं, यानी कि हमने मानवीय संबंध, मानवीय जीवन, जीवंतता, जो मानवीय चेतना है जिसके भीतर सारी दिव्य संभावनाएं, हमने उसका सम्मान किया, तो धन पीछे पीछे आएगा। आज देखिए संसार में प्रतिस्पर्धा के चलते हुए कई लोग इतनी ज़्यादा धन के पीछे भागते हैं, पद प्रतिष्ठा के पीछे भागते हैं कि अपने संबंधों का तिरस्कार करने लग जाते हैं। और फिर एक समय आता है जब उनका पद जाता है, प्रतिष्ठा जाती है, उनका धन जाता है, तो इतने अलग थलग अकेले होते हैं, कोई पूछने वाला नहीं होता। कितने प्रसिद्ध लोगों के बारे में किससे निकालेंगे तो दिखाई देगा, अकेले नशे के शिकार होके मर गए, कमी कोई नहीं थी, धन के भी नहीं, किसी भी चीज़ की नहीं। क्यों अकेलापन था? क्योंकि महत्व उस चीज़ को दिया जिसका कोई महत्व ही नहीं था। अब प्रसिद्धि ही देख ली जाए, अगर तुमको दो लोग जानते हैं, बीस लोग जानते हैं, दो करोड़ जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है। जब तुम अकेले अपने कमरे में बैठते हो अपने साथ, तो इससे क्या अंतर पड़ता है? तुम्हारे जीवन की गुणवत्ता पे तो कोई अंतर नहीं पड़ता। अब साधक प्रसिद्धि पर ध्यान न देकर अपने जीवन की गुणवत्ता पर ध्यान देगा, उसको चुनेगा। वो कहेगा हमारे लिए ये जरूरी नहीं है कि हमारी प्रसिद्धि कितनी, हमारे लिए आवश्यक है कि हमारे जीवन में गुणवत्ता कितनी। और फिर हम जिन लोगों से मिलते हैं जो हमारे जीवन में शामिल हैं, पूरी दुनिया तो शामिल नहीं होती किसी के जीवन में, चंद लोग ही शामिल होते हैं, तो उन चंद लोगों के जीवन में हम कितनी गुणवत्ता घोलते हैं, हम कितना रस घोलते हैं, कितना सौंदर्य घोलते हैं, ये सब मायने रखता है।
इसी तरह से फिर धन की बात है। धन व्यक्ति के पास उपहार में आ सकता है, धन व्यक्ति अपने परिश्रम से लाता है अपने जीवन में, धन व्यक्ति झूठ बोलकर, धन छीन झपट कर बहुत सारे गलत रास्तों से भी लाता है। जैसे रास्तों से धन आता है जीवन पर वैसे ही परिणाम लाता है। ये सब पथभ्रष्ट होने के तरीके। साधना पथ पर साधक धन को इनकार नहीं करता, लेकिन गलत रास्तों से आए हुए धन को, इजी मनी को, इन सबको वो इनकार करता है, क्योंकि ये उसके जीवन को अंततः भटकाने वाले हैं, अंततः भटकाने वाले हैं। क्योंकि जब वो उसको स्वीकार करता है तब वो महत्वपूर्ण बात को खो देता है, जो है उसके भीतर की आंतरिक गुणवत्ता। वही काम वासना को लेकर है। अब अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में जरा झांक कर देखे, उसको घनिष्ठ संबंध चाहिए जीवन में, एक ऐसे निष्ठा से भरे हुए, प्रेम से भरे हुए, दिव्यता से भरे हुए संबंध चाहिए, या बस केवल ये काम वासना चाहिए उसको? काम वासना भी बहुत जोर से खींचती है जब खींचती है किसी को, लेकिन यहीं पर संकल्प काम आता है। व्यक्ति ये सोचता है कि हमको ऐसे व्यर्थ के संबंधों में नहीं जाना है, तब फिर अस्तित्व उसके जीवन में अच्छे सार्थक संबंध भी लेकर आता है। ये सब यात्रा है। और अगर कोई संकल्प के साथ डटा रहे, किसी भी प्रलोभन का शिकार ना हो, तो कई बार हो सकता है उसके जीवन में मुश्किलें आएँ, कठिनाइयाँ आएँ, लेकिन फिर वो उसको निखार के जाएंगी, उसको अच्छा बना के जाएंगे। और ये ऐसा नाटक है, ऐसी लीला है, भारतीय दर्शन में हम इसको लीला कहते हैं, कि जब भी कोई सत्य की बातों में रुचि लेगा, जब भी कोई आगे बढ़ने की सोचेगा चेतना के पथ पर, तब उसके जीवन में ये सब चीज़ें गड्ढमड होने लगेंगी। अक्सर उसके सामने चौराहे खड़े होंगे, चौराहे अर्थात कई रास्ते, इधर जाएं इधर जाएं, वो ये भी चुन सकता है, वो भी चुन सकता है। अब वो क्या चुन लेगा उससे उसके आगे की नियति तय हो जाएगी। संकल्प और संकल्प में घुला हुआ विवेक यहीं पर काम आता है कि वही चुनना है जो श्रेष्ठ है, सर्वोत्तम है। जो श्रेष्ठ और सर्वोत्तम नहीं है वो कितना भी लुभावना हो, कितना भी आकर्षक हो, उससे आगे चले जाना है, उसको इनकार कर देना है। तब जाकर हमारे लिए वो द्वार खुलते हैं जिनके लिए हम पूरी तरह से प्रतीक्षारत होते हैं, हमारे प्राणों में जिनके लिए गहनतम पुकार होती है। लेकिन अगर हम प्रलोभन और आकर्षणों के शिकार हो जाते हैं तब ये दरवाजे बंद रह जाते हैं, क्योंकि हमने कोई छोटी चीज़ चुन ली, हमने एक गली चुन ली थी, लेकिन वो एक बड़े राजपथ पर खुलने वाली थी। हम, हमने गली को छोड़ा ही नहीं, हम गली में ही भटकते रह गए, हम राजपथ पर कभी पहुँचे ही नहीं। इसीलिए साधना पथ एक राजपथ है, लेकिन जब गलियों के प्रलोभन छोड़कर आप उस राजपथ पर पहुंचते हैं तो पूरा अस्तित्व आपको संभालता है, पूरा अस्तित्व संभालता है। लेकिन उस अस्तित्व को संभालने के अवसर देने के लिए हमको उसके हाथों में अपने को छोड़ना पड़ता है। इसी को हम कहते हैं समर्पण। समर्पण संघर्ष के साथ आता है। संकल्प के शिखर से ही समर्पण की गंगा निकलती, मैंने कई बार कहा है। संकल्प का जब शिखर उठता है तो वहीं से समर्पण की गंगा निकलती है। लेकिन उसमें संघर्ष भी होता है, ऊपर उठने में संघर्ष भी है, क्योंकि समर्पण से बड़ा कोई संकल्प नहीं होता। अगर व्यक्ति को लगता है हम ऐसे ही सब कुछ संभाल लेंगे तो सारी बात फिर खो जाएगी। अब जैसे कि उदाहरण एक कथा का ही देखें, अब ये कथाएं ही मानकर चलें, इसमें सत्य उस तरह से ना तलाशें, लेकिन लिखने वाले उसमें उस सत्य को पिरोने की कोशिश करते हैं कि ये जीवन होना चाहिए। महाभारत का किस्सा, द्रौपदी का चीरहरण हो रहा है, कृष्ण उसके आराध्य हैं, प्रिय हैं, वो उनको पूरी तरह से समर्पित है, उनको परमात्मा मानती है, अपना सखा बंधु भी मानती है, लेकिन उसका अपना भी दर्प है, अपना भी अहम है। तो जब वो जो राजसभा है जहाँ पर उसका चीरहरण हो रहा है, तो अपने बचाने की कोशिश में है। जब वो अपने को बचाने की कोशिश में है, उसको लगता है कि वो लड़ जाएगी और बचा लेगी, तो संघर्ष चल रहा है, संघर्ष चलता जा रहा है, उसके ऊपर आक्रमण होते जा रहे हैं, परेशानी बढ़ती जा रही है। और एक बिंदु आता है और वो कृष्ण को याद भी कर रही है लगातार, ऐसा नहीं याद नहीं कर रही है, लेकिन वो अपनी लड़ाई भी लड़ रही है। एक बिंदु आता है जब उसको लगता है कि शायद अब उसके ये सब उपाय काम नहीं आएंगे, तब वो कहती है कि अब तुम ही संभालो, छोड़ देती है अपने को पूरी तरह। और कहते हैं तभी उसका चीरहरण रुक जाता है। कथा जो कहती है वो संभव नहीं रह जाता। अर्थात जब अस्तित्व के हाथों में हम अपने को पूरी तरह सौंप देते हैं तो अस्तित्व हमको संभाल लेता है। लेकिन अगर हमको लगे हमारा जो प्रलोभन और आकर्षण, अच्छा इससे हम काम चला लेंगे, अच्छा हम उससे काम चला लेंगे, तो हम भटकते रह जाएंगे। तो इसीलिए कई बार संकल्प के साथ, पूरे साहस के साथ हमको खड़े होना पड़ता है। जो गलत हमको दिखाई देता है, हमारा विवेक कहता है, हम उस गलत से हट जाते हैं। अब फिर प्रश्न ये उठ जाएगा व्यक्ति में, गलत सही तय कैसे होगा, किसी के लिए कुछ गलत है, किसी के लिए कुछ सही है। तो यहाँ पर मैं बार-बार कहता हूँ, ये सापेक्षिकता रहेगी, लेकिन कुछ कसौटियाँ गलत सही की हमेशा बनी रहेंगी, जिनको हमें देखना पड़ेगा। जो बात सभी के कल्याण की होगी, जिस बात में करुणा शामिल होगी, जिस बात में शांति शामिल होगी, वो सही की तरफ ले जाएगी। जिस बात में हमारा स्वार्थ शून्य तो नहीं कहेंगे, कम से कम होगा, वो बात सही होगी। और जिस बात में हमारा स्वार्थ ही स्वार्थ शामिल होगा, जिस बात में हम करुणा को शामिल नहीं करेंगे, जिसमें हम सभी के कल्याण की न सोचकर केवल और अपने ही कल्याण की बात सोचेंगे, वो हमें गलत की दिशा में ले जाएगा। अब अब अपने ही कल्याण के सोचने की बात ऐसे ही है। आप ठंड में ठिठुर रहे हैं, आप सोचेंगे मुझे ठंड लग रही है, मुझे आग तापनी है, तो आप क्या करेंगे? पड़ोस के घर में आग लगा के ताप लेंगे? ऐसा तो आप नहीं करेंगे। आप ठंड में ठिठुरते भी रहेंगे, लेकिन ऐसा कदम नहीं उठाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि ये दूसरे के कल्याण में बाधा है, दूसरे की स्वतंत्रता में बाधा है, दूसरे के जीवन में बाधा है। तो सही गलत को परखना इतना कठिन नहीं है, वो आसान है। लेकिन व्यक्ति जब अपने स्वार्थ में पूरी तरह से अपनी आंखें बंद करता है, तब उसको लगता है कि शायद यही सही गलत है, तो वो कठिन नहीं है। तो इस तरह से चलकर, संकल्प से भरकर इस पथ पर जब कोई चलता है तो पूरा अस्तित्व सहयोग करता है। अब आगे एक आध चीज़ और आती है जिसको लोग कहेंगे कि आध्यात्मिक भाषा और उपयोग होती है कि योग भ्रष्ट, योग भ्रष्ट योगी। योग भ्रष्ट योगी हम उसी को कहते रहे कि जो चल तो गया था पथ पर, लेकिन अचानक अपने स्वार्थ, अहंकार, प्रलोभन, किसी आकर्षण के चलते वो उस, उस मार्ग को छोड़कर कहीं नीचे उतर जाता है। और वहीं पर ये घटना घटती है जहाँ पर उसको सबसे अधिक विवेक और संकल्प की आवश्यकता होती है। और भारत में देखा जाए, हमने उसी बिंदु पर गुरु की महत्ता भी बताई है। गुरु की आवश्यकता यूं देखा जाए जीवन में कहीं नहीं है, बहुत दूर तक। जैसे J.Krishnamurti कहते हैं कोई आवश्यक नहीं। हाँ, नहीं आवश्यक है, लेकिन कभी जब हम उस बिंदु पर हों जहाँ पर हमारी समझ काम ना कर रही हो, तब ऐसा कोई प्रज्ञावान, ऐसा कोई विवेकशील, बोध से भरा हुआ मित्र हमारे जीवन में हो जो हमको कोई इशारा कर सकता हो कि हाँ, ये ऐसा होता है, हम भी इस रास्ते पर चले थे, अगर यहाँ पर हम ये वाला मोड़ लेते हैं तो आगे जाकर ये खाई पड़ती, वहाँ गिर सकते हैं। तो गुरु का काम यही होता है, वो ये बताता है कि रास्ता यही है। जैसे पहाड़ पे आप जा रहे हैं तो कोई गाइड ले लेते हैं, तो गुरु वैसे ही गाइड होता है। वो कहता है ये वाले रास्ते से जाना, इधर से जाओगे तो खाई है, गिर जाओगे। जबकि हमको वो वाला रास्ता हो सकता है ज़्यादा साफ लग रहा हो, और जो रास्ता वो बता रहा हो सकता है वो थोड़ा कठिन लग रहा हो।
तो इस तरह से ही जीवन में चलना है तो अस्तित्व सहयोग करेगा, और अस्तित्व का सहयोग लेना है तो हमको क्षुद्र का सहयोग छोड़ना पड़ेगा, फिर पूरे अस्तित्व के द्वार हमारे लिए खुल जाते हैं।